नमस्कार मेरे मित्रों, मैं Ankit kesharwani आपका अपने इस YouTube channel Ankit the Kesharwani में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, अगर आप Modicare में काम करते हैं तो आपका ये सपना होता है कि आप कितनी जल्दी Modicare के डायरेक्टर बन जाएं, और आप ये भी सोचते हैं कि आपके साथ-साथ आपका डाउनलाइन भी डायरेक्टर बने। अगर आप ऐसा सोच रहे हैं तो मेरे दोस्तों ये वीडियो आपके लिए है। ये वीडियो मैं आपको वो इन्फॉर्मेशन देने के लिए बना रहा हूँ जो Modicare ने offer के तहत निकाला हुआ है, और I hope आपको ये offer के बारे में नहीं पता होगा। हो सकता हो आपने किसी की वीडियो देखी और आपको पता हो, लेकिन मैं गारंटी देता हूँ पचासी परसेंट लोगों को इस इंफॉर्मेशन के बारे में नहीं पता है। आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन पता थी पहले से। तो मैं बात करता हूँ, अगर आप डायरेक्टर बनना चाहते हैं वो भी फरवरी या मार्च के महीने में, तो Modicare आपके लिए क्या offer लेके आई है वो आप जान लीजिए। देखो दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा कि Modicare ने फरवरी और मार्च के महीने के लिए एक जानदार offer निकाला हुआ है उन सारे लोगों के लिए जो अभी तक डायरेक्टर नहीं बने हैं। मतलब आप हो सकता है तेरह परसेंट के रैंक पे हो, हो सकता है आप पंद्रह परसेंट के रैंक पे हो, और हो सकता हो आप सोलह परसेंट जाने वाले हैं। और ये, ये जो offer है उनके लिए सबसे ज़्यादा फायदेमंद है जिनका रैंक अपने डाउनलाइन के रैंक के बराबर है। मतलब अगर आप पंद्रह परसेंट पे और आपके डाउनलाइन भी पंद्रह परसेंट पे और दोनों लोग Modicare में डायरेक्टर बनने के लिए मेहनत कर रहे हैं, तो ये offer आपके लिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। offer है क्या, ध्यान से सुनिएगा। कंपनी आपसे क्या बोल रही है कि अगर फरवरी या मार्च के महीने में, फरवरी या मार्च के महीने में आप डायरेक्टर क्वालिफाई करते हैं और आपके साथ-साथ आपके नीचे डायरेक्टर जो आपका डाउनलाइन है वो भी डायरेक्टर बनता है, उस केस में कंपनी ने कुछ चेंजेस किए हुए हैं। वो चेंजेस क्या है आप समझिएगा, पहले क्या नहीं था वो जान लीजिए और क्या होने वाला है वो मैं आपको बड़े डिटेल से बताने वाला हूँ। वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहिएगा, आपके काम की बात है। पहले होता क्या था, अगर Modicare के पुराने प्लान या फरवरी या मार्च से पहले जो लोग भी डायरेक्टर बने होंगे, अगर आपके साथ-साथ आपका डाउनलाइन भी उसी मंथ डायरेक्टर बनता है और आपका डाउनलाइन डायरेक्टर क्वालिफाई नहीं कर पाता है, तो उस केस में उसका जो बिजनेस होता था आप में रोल अप pv में पहले महीने के लिए ऐड नहीं होता था।
अब बहुत सारे लोग पूछोगे कि भाई रोल अप पीवी क्या होता है, ये किस चिड़िया का नाम है रोल अप पीवी? अगर आप पुराने कंसल्टेंट हैं तो जानते होंगे रोल अप पीवी होता क्या है, नहीं है तो मैं आपको शॉर्ट में बता देता हूं कि रोल अप पीवी होता क्या है। कंपनी में, Modicare कंपनी में रोल अप पीवी का मतलब ये होता है जो लोग भी आपके नीचे डायरेक्टर बनते हैं और किसी भी कारणवश वो डायरेक्टर क्वालिफाई नहीं कर पाते, क्योंकि Modicare में जो डायरेक्टर क्वालिफिकेशन का क्राइटेरिया है वो है साढ़े बारह सौ पीवी। मान लीजिए आपके डाउनलाइन ने साढ़े बारह सौ पीवी का बिजनेस नहीं कर पाए तो उनका जो बिजनेस होता है, ग्रुप बीवी होता है, वो आप में ऐड हो जाता है और जब वो ऐड हो जाता है तो उसको कंपनी रोल अप पीवी के नाम से मानती है। तो आपको समझ में आ गया होगा कि रोल अप पीवी होता क्या है। अब नए ऑफर के तहत कंपनी ने क्या बदलाव किया है जो सिर्फ फरवरी और मार्च महीने के लिए एप्लीकेबल है। वो बदलाव ये है कि अगर फरवरी महीने में आप भी डायरेक्टर बनते हैं और आपका डाउनलाइन भी डायरेक्टर बनता है और किसी कारणवश आपका डाउनलाइन डायरेक्टर क्वालिफाई नहीं कर पा रहा है तो उसका जो बिजनेस है वो आपके पहले महीने में ही रोल अप पीवी की तरह काउंट होगा। बिल्कुल सही सुन रहे हैं, रोल अप पीवी की तरह काउंट होगा। इससे फायदा क्या होने वाला है समझिएगा, एक एग्जाम्पल के माध्यम से मैं समझाने की कोशिश करता हूं, बड़े ध्यान से समझिएगा। इसका सबसे बड़ा फायदा होने वाला है, मान लीजिए आप पंद्रह परसेंट रैंक पे हैं, आपने उस लेग के अलावा, मतलब नॉन डायरेक्टर लेग के अलावा, जो आपके नीचे डायरेक्टर बना उसके लेग के अलावा आपने दो हज़ार बीवी का बिजनेस किया है। टोटल दो हज़ार पीजीपीवी का, बीवी में बोलूँगा, टोटल पीजीबीवी बीस हज़ार का बिजनेस किया है, पर बाय डिफॉल्ट आप डायरेक्टर क्वालिफाई नहीं है, क्योंकि डायरेक्टर क्वालिफाई होने के लिए आपको चाहिए थे तैंतीस हज़ार सात सौ पचास बीवी, जो आपके नहीं हुए हैं। और आपकी लेग का जो एक डाउनलाइन है जो डायरेक्टर बन गया है, उसने भी जो टोटल बिजनेस किया है वो किया है बीस हज़ार जी बी वी, मतलब बिजनेस वॉल्यूम बीस जी बी वी बीस हज़ार का किया है। और बाय डिफॉल्ट वो भी डायरेक्टर क्वालिफाई नहीं हुआ क्योंकि उसको चाहिए थे तैंतीस हज़ार सात सौ पचास। अब आपका यहाँ पे फ़ायदा स्टार्ट हो गया। पिछले प्लान के अकॉर्डिंग ये बीस हज़ार बीवी आप में ऐड नहीं होते रोल अप पीवी, क्योंकि आप दोनों लोग उसी मंथ डायरेक्टर बने हो। लेकिन नए प्लान के अकॉर्डिंग ये जो दो महीने के लिए अभी ऑफर चला है, इस ऑफर के अकॉर्डिंग बीस हज़ार जो बीवी है वो आप में ऐड हो जाएगा रोल अप पीवी की तरह। और इस महीने company roll up PV count कर रही है फरवरी और मार्च के महीने में। तो फायदा क्या हुआ, बीस हज़ार रोल अप पीवी उसका आ गया, बीस हज़ार आपका था, तो टोटल हो गया आपका चालीस हज़ार जी बी वी।
और बाय डिफॉल्ट आप हो गए डायरेक्टर क्वालिफाई। आप डायरेक्टर क्वालिफाई नहीं बल्कि आप सीनियर डायरेक्टर क्वालिफाई कहलाओगे, क्योंकि आपके नीचे एक डायरेक्टर आया हुआ है लेकिन वो क्वालिफाइड नहीं है। जब तक वो क्वालिफाइड नहीं होता आप सीनियर डायरेक्टर नहीं कहलाओगे। रैंक तो आपकी रहेगी डायरेक्टर, लेकिन आपका जो रिक्वायर्ड बीवी था वो आप क्वालिफाई करके अपने डाउनलाइन की वजह से, जिसके कारण जिसके कारण आपके बैंक अकाउंट में डायरेक्टर बोनस आएगा। डायरेक्टर बोनस आपको बनेगा, आपके डाउनलाइन को नहीं बनेगा लेकिन आपको बनेगा। तो ये सबसे बड़ा फायदा है अगर आप फरवरी और मार्च के महीने में डायरेक्टर बनने जा रहे हैं। तो इस ऑफर का मैं हाईली रिकमेंड करूंगा कि आप इस ऑफर का लाभ जरूर उठाएं। अब जरा सोचो, अगर आपका डाउनलाइन, दूसरा सिनेरियो लेते हैं, आपके डाउनलाइन ने डायरेक्टर क्वालिफाई कर लिया तो क्या होगा? अगर आप भी उसी महीने डायरेक्टर बन रहे हो और आपका डाउनलाइन भी डायरेक्टर बन रहा है और डाउनलाइन ने डायरेक्टर क्वालिफाई कर लिया, तो मेरे दोस्तों आपको कंपलसरी है कि उस लेग के अलावा, मतलब जो डाउनलाइन डायरेक्टर बना है उस लेग के अलावा आपको दूसरी लेग से उनतीस हज़ार बीवी का बिजनेस करना पड़ेगा, जिसको अगर मैं पीवी में कन्वर्ट करूं तो लगभग लगभग 1100 पीवी का आपका बिजनेस करना पड़ेगा। अगर आपने 1100 पीवी का बिजनेस कर लिया तो आप सीनियर डायरेक्टर क्वालिफाई कहलाओगे और आपको डायरेक्टर बोनस मिलेगा, प्लस ट्रैवल फंड भी आपके अकाउंट में आएगा। तो ये बहुत ज़बरदस्त फ़ायदा होने वाला है आपके लिए फरवरी और मार्च के महीने में। तो लग जाइए मेरे दोस्तों, मेहनत करने के लिए लग जाइए, जी तोड़ मेहनत करिए, इस फ़ायदा का लाभ उठाइए और जल्द से जल्द Modicare का डायरेक्टर बनिए और अच्छा खासा इनकम कमाइए। I hope मेरे दोस्तों इस वीडियो में आपको काफ़ी जानकारी मिली होगी, कुछ नई बातें आप सीख के गए होंगे। यही चीज़ आप अपने डाउनलाइन को भी बताइए और आप चाहें तो इस वीडियो को अपने डाउनलाइन के साथ शेयर कर दीजिए ताकि उनको भी इस चीज़ की जानकारी मिल सके। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर ले, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि ऐसी जानकारी आपको सिर्फ इसी चैनल पे मिलेगी और सही तरीके से बिल्कुल जेन्युइन, बिल्कुल जेन्युइन जानकारी आपको इसी चैनल पे उपलब्ध होती है। तो मिल मेरे दोस्तों, हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।